Students, अगर इंगलिस बोलना है, तो टेंस सीखना है, आप अच्छी इंगलिस बोलना चाहते हैं, तो टेंस सीखना ही पड़ेगा, टेंस में हम ज़्यादे कुछ नहीं सीखना होता है, बस पर्तिक टेंस के इस्टर्चर को जानना होता है, मुखिय रूपते चार परम होते हैं róमिएपिव नियुटिव एंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंट्रेंच अज़े थे के कुल तीन परकार होते हैं तीनों के चार फॉर्मू होते इन्स मिलाके आपको टेंस कि बारप फॉर्म जानने होते हैं और और 4 प्रकार के स्ट्टेंस हैं तो बारमें force multiply करेंगे तो 48 आएगा तो 48 प्रकार की structure आपको जानने है अगर आप 48 प्रकार की structure जानने जानगे तो फिर अच्छा English लेकने से आप कोई नहीं रूख सकता अगर आप अच्छी English लेक सकते हैं तो फिर आप अच्छी English भोल भी सकते हैं और structure जाद करना काफी आसान होता है कहने के लिए 48 structure है पर आप देखेंगे कि जो इसका pattern होता है एक निष्चित तरीके से बदलता है किसी में helping work हम आगे कर देते हैं इंट्रोगेटिव बनाना हुआ तो निगेटिव बनाना हुआ तो नाट एक निशिव जगन पर आता है इंट्रोगेटिव निगेटिव आ गया तो आफिर्मेटिव का एक निशिव पैटर्न होता है सारे टेंस का कि तो आज मैं आपको प्रेइंट का निगेटिव सेंटेंस का ने पर गया रहा हूँ हुआ हम एक रजेशियंट Continuous Tense Present Continuous Tense Affirmative Sentence का structure और कुछ एक जापल मैंने पिछले वीडियो में दिया था खिलाल मैं Negative Sentence प्यालता हूँ Negative Sentence Affirmative Sentence का जो structure था Subject प्यालता हूँ Negative Sentence में Not आजाएगा और कहाँ प्याएगा Help Me Work के बाद और Made Work के पाले Subject Plus Is R में से कोई एक Plus Not Plus Work का First Form With Ing Plus Object इतना ही है इस ट्रक्चर Negative Sentence का सबसे पहले Subject रहेगा फिल प्याएगा में से कोई एक Subject के अनुसार उसके बाद नाटा जाता है और के First Form में Ing जोडते हैं उसके बाद Object लेकते हैं अब अगर हम कुछ Subject ले लें जैसे की I V U और Krishna इन सारे Subject को हमें किसी वर्प के साथ Form करना है एक सिंटेंस के रूप में और कोई वर्प अपने पसंद से में ले ले रहे हैं कोई भी वर्प जैसे मैंने बाई लिया यहां पर एक बाई वर्प आ गया और Object भी कोई अपने पसंद कर ले लिया जा और बाई कर रहा है तो माल लेते हैं बुक को बाई कर रहा है अब हमारे पास Subject है, Verb है और Object है इससे हमें सिंटेंस बनाना है Present Continuous Tense में और Negative sentence बनाना है जैसा structure लिखा हुआ है हम आई के साथ बना रहे हैं आई के साथ Helping वर आता है Am और Helping वर के बाद हमको Not लिखना है I Am Not और Verb के फर्स्ट फार में आई एंजी तो बाई में आई एंजी जोड़के लिखेंगे तो बाईंग बनेगा आई नट बाईंग बोक जो की एक Object है इस तरह से अगर हम दूसरे सब्जेक्ट के साथ जो की वी है सेम वर्ब से अबजेक्ट को फार्म करें तो वी आर नौट बाईंग बोक एर सेंटेंस हुआ नेगेटिव सेंटेंस जो की परेंट काईटिनिवर स्टेंस का है अगर हम सब्जेक्ट को रिप्लेस करता है वी को यू से तो अगर सब्जेक्ट के प्लेस के यू आ जा रहा है यू के साथ हेल्पिंवर आर रहता है यू आट बाईंग बोक कोई एक नाम है जैसे कि किस्णा तो एक नाम के साथ और एक से लिख नाम होगा तो हम आप करीजिक करेंगे क्रिस्ना के साथ अगर कोई और आजाता है तो हम आप करीजिक करेंगे क्रिष्णा एंड राधा आर क्योंकि एक सदिक नाम है आर नाट वाइंग पुक तो इस तरह से हम देखते हैं कि सेंटेंस फारमेशन बहुत ही आसान है सिर्फ हमें स्ट्रक्चर याद होना चाहिए कि परतेक्स करना भी बहुत ही आसान है क्योंकि अधर पर वदलता है अगर आट ने लुट करना है सिर्फ यह उटीन पर वर और दोप्सक्रा पर हमें बहुत है